करना है। तो जो कायानुसति है, अधिकतर यहाँ पर हम काया गतानुसति करते हैं अधिकतर, लेकिन मैंने अब तक कायानुसति ही किया है। आज थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे। जो ये अनुसतियाँ दस भगवान बुद्ध ने बताई हैं, उनमें से एक अनुसति है कायागतानुसति। जैसे कि बुद्धानुसति है, धम्मानुसति है, संघानुसति है, शीलानुसति है, त्यागानुसति अर्थात त्यागानुसति है, देवतानुसति है, मरणानुसति है और कायागतानुसति है, आनापान सति है, उप समानु सति अर्थात शांति की सती। ये दस अनुसतियां हैं, उनमें से एक ये सती है काया गतानुसति। तो हमें इसके बारे में आज बहुत ही गंभीरता से ध्यान करना है। जो लोग हमारे बीच में नए नए जुड़े हैं तो उनको जो है बहुत सावधानी से जो भी कहा जाता है वो सुनना है, क्योंकि कुछ शब्द पाली के ऐसे होते हैं जो लोग नए होते हैं उनको समझ में नहीं आते, जो पुराने होते हैं उनको तो समझ में आते हैं। फिर भी मैं उसका सरलीनुकरण करने का प्रयास करूंगा। हो सकता है कुछ शब्द थोड़े से गलत हो जाए, आपके लिए समझ में ना आए, तो आप बाद में प्रश्न भी पूछ सकते हैं। और फिर भी आपको तसल्ली नहीं होती, अपने आसपास के केंद्र के जो भी धर्मचारी हैं, अनुभवी हैं, सीनियर हैं, आप उनसे भी संपर्क कर सकते हैं। तो भगवान बुद्ध धम्म पद में कहते हैं, पस चित्तम कतम, पस चित्तम कतम बिंबम अरुकायम सामुसतम आतुरम बहुसांकप यस्य नत्थि ध्रुवम ठेति। अर्थात इस विचित्र शरीर को देखो जो कि व्रणों से युक्त है, फूला है, पीड़ित है तथा अनेक संकल्पों से युक्त है, जिसकी स्थिति कैसी है? अनित्य है, परिवर्तनशील है, एक जैसी स्थिति रहने वाली नहीं है। जन्म से लेकर के अब तक आप इस अपने शरीर के बारे में अंदर से बाहर से चिंतन कर सकते हैं कि क्या वाकई हमारा शरीर पहले जैसा ही है।
अगर ऐसा होता तो हम तो अब तक बच्चे ही बने रहते, यहाँ तक पहुँचते ही नहीं। और जो बूढ़े हैं तो बूढ़े ही बने रहते, जवान है जवान ही बने रहते। लगता तो ऐसा है स्नान घर में जब जाते हैं तो दर्पण को देखते हैं चेहरा ऐसा ही रहना चाहिए, लेकिन ऐसा रहने वाला नहीं, ये शरीर ऐसा रहने वाला नहीं। अगर ये ऐसा ही रहता तो भी दुखदाई था और परिवर्तन हो रहा है तो भी दुखदाई है। तो भगवान बुद्ध कहते हैं कि राजगृह में सिरमा नाम की एक परम सुंदरी गणिका थी। कैसी थी? परम सुंदरी। वह भगवान बुद्ध के उपदेश को सुनकर उसने श्रोतापत्ति फल को प्राप्त कर लिया था तथा प्रतिदिन अपने घर भिक्षुओं को बड़े श्रद्धा के साथ, बड़े सम्मान के साथ दान देती थी। और एक दिन भिक्षु लोगों को दान दे करके कोई ऐसी बीमारी हुई जैसे आज की तारीख में हार्ट अटैक होता, ऐसी कोई बीमारी हुई और वो तत्काल मर गई। उसका मृत शरीर शमशान में राजा द्वारा सुरक्षित रखवाया गया, ये कोई व्यवस्था प्राप्त थी। तीसरे दिन भगवान बुद्ध भगवान बुद्ध अपने भिक्षु संघ के साथ वहां गए और मृत शरीर को भिक्षुओं को दिखला दिखला कर कहा, उस भिक्षुणी के, उस गणिका के, सॉरी, उस गणिका के शरीर को दिखला करके कहा, क्या कहा भिक्षुओं, इस प्रकार का भी रूप नष्ट हो गया। कौन सा रूप? जो परम सुंदरी थी, है ना। ये जल्दी समझ में नहीं आता, जो विशेषकर उन लोगों को समझ में नहीं आता जो ज्यादा ही सुंदर होते हैं, मैन हो या वुमेन हो। जब तेल लगाते हैं, कंघा करते हैं, उस समय उनका भाव कुछ अलग होता है। उस समय ये समझ में आता ही नहीं कि ये सब कुछ अनित्य है, परिवर्तनशील है, कुछ भी रहने वाला नहीं है। बालों में ज़्यादा सेवा करते हैं, बाल भी नहीं रहते, चेहरे की सेवा करते हैं, वो भी चेहरा बदलता रहता है। और आजकल तो बहुत सारे ऐप आ गए हैं कि वो दिखा देते, आज आपका ऐसा चेहरा फोटो डालिए और आपका चेहरा तीस या चालीस साल के बाद कैसा हो जाएगा, तो बड़ा अजूबा लगता है, बड़ा डर लगता है, क्या ऐसा ही हमारा चेहरा हो जाएगा। लेकिन सच्चाई तो ये है कि बदलने वाला है तो हो सकता है उससे भी ज़्यादा भयानक हो जाए, और किसी किसी का वाकई हो भी जाता है।
तो भगवान बुद्ध यहाँ कहते देखो इस प्रकार का भी रूप कितना सुंदर था और वो भी नष्ट हो गया। देखो भिक्षुओं, देखो भिक्षुओं, इस पीड़ित शरीर को देखो। ऐसा कह करके वही गाथा कही उन्होंने जो भी मैंने बताई थी कि इस विचित्र शरीर को देखो जो व्रणों से युक्त है, फूला हुआ है तथा अनेक संकल्पों से युक्त, ने क्या क्या सोच रखा होगा, अब वो सब कुछ खत्म हो गया। जिसकी स्थिति कैसी है? अनित्य है, परिवर्तनशील है। तो आज हम इसी के ऊपर जो काया गता सती है उसी के बारे में मैं बताना चाहूँगा। ये हमने मध्यम निकाय से लिया है। एक बार की बात है, ऐसा मैंने सुना, भगवान बुद्ध श्रावस्ती के अनाथ पिंडक के जो आराम है, जेतवन है, उसमें विहार करते थे। तो भोजन के बाद उपस्थानशाला में भिक्षु इकट्ठे बैठे हुए थे, आपस में चर्चा कर रहे थे। कौन सी चर्चा कर रहे थे? धम्म चर्चा कर रहे थे। और हम लोग इकट्ठे होते हैं तो हम धम्म चर्चा नहीं करते हैं, घर चर्चा करते हैं, गृह चर्चा करते हैं, पत्नी चर्चा करते हैं, पति चर्चा करते हैं, पड़ोसी चर्चा करते हैं, द्वेष चर्चा करते हैं। लेकिन वो क्या कर रहे थे? धम्म चर्चा कर रहे थे। और धम्म चर्चा में भी क्या कह रहे थे? अद्भुत है, आश्चर्य है आवुस, अद्भुत है जो उन जानने वाले, देखने वाले भगवान अरहत सम्यक संबुद्ध ने कहा है, जो उन्होंने देखा है, क्या कहते हैं कि काया गता सती, यानी काया की स्मृति, काया की जो गत हो रहा, जो भी चल रहा है उसकी स्मृति भावित करने से, बहुलीकृत करने से, यानी कि गहराई से इसकी स्मृति करने से महाफल होता है। महाफल बताया है। आगे मैं लास्ट में इसमें बताऊंगा, समय रहेगा तो। क्या कहते हैं, ये जो चर्चा उन भिक्षुओं की आपस में चल रही थी कि ये जो काया गता सती है इसके करने से महाफल होता है, ऐसी चर्चा चली रही थी। तब तक उनके बीच में भगवान बुद्ध भी ध्यान करके उपस्थानशाला में आगे उनके पास बैठ गए और उनसे पूछा, भिक्षुओं किस बात की चर्चा चल रही है, क्या हो रहा है, <coughs> तुम्हारी आपस में क्या बात हो रही थी? तो वहां पर भिक्षुओं ने बोला, भंते भोजन के बाद में उपस्थानशाला में हमारी ऐसी बात शुरू हो गई कि तब तक आप यहाँ पर आ गए।
तो अब आप आ ही गए हैं तो आप ही बताइए काया गता सती का फल क्या होता है? तो भगवान बुद्ध कहते हैं भिक्षुओं, इस प्रकार जो कायागता सती है उसको भावित करने पर, उसको बहुलीकृत करने पर या उसका साक्षात्कार करने पर, है ना, अगर ऐसा करते हैं तो महाफलदायी होती है। यहाँ पर भिक्षु अरण्य में जा कर के, एकांत में जा कर के जो काया के संस्कार हैं, इसके बारे में बहुत ज़्यादा चर्चा होती रही है तो मैं इसमें नहीं बताऊंगा। काया के जो संस्कार हैं उनको छोड़ता है और क्या करता है कि मैं सांस को जब छोड़ूंगा तो ध्यान रखूंगा, सांस को लूंगा तो मैं ध्यान रखूंगा। ये वो सीखता है और वो भी प्रमाद रहित होकर के, आलस्य रहित होकर के, तत्पर होकर के, एकदम तैयारी के साथ। जब बताया जाता ना आपको ध्यान जब कराते हैं कि पूर्व तैयारी कीजिए, आपकी तैयारी अगर अच्छी है तो आपका ध्यान भी अच्छा होगा। तैयारी के साथ, और वो भी संयम युक्त होकर के, संयमी होकर के विहरते हैं। वो जो है बहुत ही उसके पहले के जो संकल्प लोभपूर्ण थे वे सब नष्ट हो जाते हैं। और जब लोभपूर्ण जो संस्कार थे या संकल्प थे जब वो नष्ट हो जाते हैं तो क्या होता है, उसका चित्त बाहर नहीं भागता है, फिर उसका चित्त अंदर की तरफ जाता है, अंदर की तरफ स्थित जाता है। ध्यान का मतलब क्या, अंदर हम देखते हैं, अपने मन पे काम करते हैं, बाहर नहीं, अंदर उसका चित्त स्थित हो जाता है, यानी कि वहां बैठ जाता है। जैसे कोई प्यासा हुआ पानी आदमी व्यक्ति अगर उसको आराम से पानी मिल जाए, पंखे की हवा मिल जाए, फिर वो आराम से कुछ देर तक बैठता है। ऐसे ही वो चित्त वहां अंदर बैठ जाता है, वो एकाग्र हो जाता है, समाधिस्थ हो जाता है। भिक्षु इस प्रकार भिक्षु जो है कायानुगति करता है, उसकी सती करता है, कायागत जो है उसकी स्मृति करता है, भावना करता है। कैसे करता है? बहुत ही एकाग्र होकर, संयमी होकर के, श्रद्धा के साथ। और फिर भिक्षु जब वो चलता है तो वो ये जानता है कि मैं जा रहा हूं, मैं चल रहा हूं। आपने वॉकिंग या मेडिटेशन या चलित ध्यान किया भी होगा तो देखा होगा उस समय कितनी सावधानी के साथ चलित ध्यान करता है। तो वो जानता है, वो वहां पर प्रमाद रहित होता है, आलस्य रहित होता है, समाहित होता है एकदम पूरी तरीके से, वो संयमित होता है। भिक्षु इस प्रकार वो कायागत स्मृति करता है, भावना करता है। और भगवान कहते हैं, और फिर भिक्षु वो जानते हुए पे आवागमन करता है।
जानते हुए पर बोलता है, मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं कितना बोल रहा हूँ, मैं कितना बोल गया हूँ। वो ये जानता है कि यहाँ पर मुझे चुप रहना है या मुझे यहाँ बोलना है। इस प्रकार से वो प्रमाद रहित होकर के इस काया की स्मृति करता है, कायानुसति करता है। और भगवान बुद्ध कहते फिर और भिक्षुओं, वो आराम से बैठ करके पैर के तलवे से लेकर के सर के बालों तक एक एक अंग को वो देखता है। उस अंग प्रत्यंग में क्या क्या चल रहा है, कैसी कैसी भावनाएं निर्माण हो रही हैं, रोम रोम के अंदर क्या चल रहा है वो उसको देखता है। ये मेरी नाक है, मेरी, मेरी आंख है, मेरी टांग है, ये मेरा पेट है, कैसा पेट है, उस बात को वो देखता हुआ, उसकी जागृति को रखते हुए ये देखता है। इस काया में एक एक अंग को अंदर और बाहर के अंगों को वो देखता है। इस प्रकार से इसकी भावना करता है, इस प्रकार से उस काया गतानुसति को करता है। और फिर उससे थोड़ा सा आगे हम चलेंगे भाई और बहनों, थोड़ा सा आ, डरना नहीं है, हिम्मत से सुनना है, क्योंकि ये काया है। हम यहाँ पर कल्पना कर रहे हैं, कभी कुछ भी हो सकता है। तो वे भिक्षुओं को बता रहे हैं, हमें आपको नहीं बता रहे हैं। तो जो नए लोग हैं तो कृपया बहुत सावधानी से सुने। तो भगवान बुद्ध कहते हैं, और फिर भिक्षुओं वो इस काया को स्थिति के अनुसार, इसकी स्थिति कैसी है उसके अनुसार वो भावना करता है। जैसे कि मान लो उसके शरीर को काट करके टुकड़े टुकड़े करके किसी चौराहे पर उसको टांग दिया गया हो, तो फिर उसको देखता है उसको, और फिर भिक्षु एक दिन के मरे हुए अपने, अपने ही एक दिन के मरे हुए सबको देखता है, मेरे मरे हुए एक दिन हो गया है, इससे न बच सकने वाली है ये स्थिति, कभी भी हमारे साथ भी ऐसा हो सकता है। इस प्रकार वह प्रमाद रहित होकर के भावित होता है, भावना करता है। और भगवान बुद्ध कहते और फिर भिक्षुओं, जैसे कि किसी सबको कौओं ने नोच नोच कर खा लिया हो, है ना, वो लग, देखता है कि मेरी ही काया है, मेरी ही काया को कौए नोच नोच कर खा रहे हैं। इस तरीके से वो अपनी काया को देखता है। और फिर आगे कहते हैं भिक्षुओं, वो अपने सबको मांस लहू नसों से बंधा हुआ, यानी रक्त रंजित, <coughs> पूरा खूनम खून है, ये मेरा ही शरीर है। इस प्रकार से वो भावना करता है, इस प्रकार से वो ध्यान करता है। आगे कहते हैं भगवान बुद्ध भिक्षुओं, और फिर वो मांस रहित, मांस ही नहीं है उसमें, लहू लगा हुआ है, केवल क्या है, खून ही खून है, मांस तो है ही नहीं उसमें। अपनी काया को इस तरीके से देखता है, वो भी प्रमाद रहित होकर के। आगे भगवान बुद्ध कहते हैं, जैसे अपने शरीर को वो ऐसे देखता है जैसे शंख के समान सफेद वर्ण वाले, केवल सफेद वर्ण दिखाई दे रहा है। कैसा? शंख के समान। अब सफेद वर्ण कब होता है? जब न उसमें नसें रहती हैं, न मांस रहता है, न खून रहता है, कोई अंग प्रत्यंग भी नहीं रहता है, केवल क्या हो जाता है? हड्डियों का ढांचा, अस्थि पंजर हो जाता है। तो वो इस प्रकार से देखता है ये मेरा ही अस्थि पंजर है। इस तरीके से वो अपने शरीर को ध्यान में देखता है। <coughs> आगे भगवान बुद्ध कहते हैं, और फिर जो भिक्षु वो अपने शरीर को इस प्रकार से देखते देखते सभी प्रकार के जो काम हैं, यानी काम छंद हैं, उनसे वो विरत हो जाता है। और जब वो काम छंद से विरत हो जाता है, उसके पूर्व के संस्कार, पूर्व के संकल्प जब समाप्त हो जाते हैं, तो वह प्रथम ध्यान को विहरता है, यानी उसकी अवस्था प्रथम ध्यान की आ जाती है। वह इसी काया को विवेक से उत्पन्न प्रीति और सुख से अपने आप को पूर्ण समझता है, वो व्याप्त करता है। इसके शरीर का कोई भी भाग विवेकज प्रीति सुख से अव्याप्त नहीं रहता है, यानी पूरे के पूरे शरीर में प्रीति ही प्रीति समा जाती। और प्रीति का मतलब समझते हैं अति प्रेम हो जाता है, बहुत ज्यादा लगाव हो जाता। ऐसे मैंने कई बार प्रीति के बारे में बताया, ऐसे ध्यान में हमारे को का नाम लाभ होते हैं, मैं लाभ तो नहीं कहूँगा, ऐसे दृश्य मिलते हैं। कभी ऐसा लगता है हमारा शरीर हल्का हो गया, कभी भारी हो गया, कभी ऐसा लगता गर्म हो गया, कभी ठंडा हो गया, कभी ऐसा लगता हम उड़ने वाले हैं, पूरी तैयारी हो रही है। ऐसे तरह तरह के का नाम जो देखता है, सुंदर घाटियों को देखता है, सुंदर फूलों को देखता है, फूलों की महक को देखता है। ये हमारे कुछ अनुभव इनमें से हैं, इसलिए मैं बता रहा हूँ। और मैं उनके उदाहरणों में नहीं जाऊंगा तो लंबा समय हो जाएगा, क्योंकि बहुत ही गंभीर का शिविर है। यानी तरह तरह की प्रीति होती, अति आनंद की अवस्था होती है, ऐसी अवस्था को वो प्राप्त करता है। और फिर भिक्षु वो वितर्क विचार भी शांत हो जाते उसके, द्वितीय ध्यान को प्राप्त हो विहरता है। इसी काया को समाधि से उत्पन्न प्रीति सुख को प्राप्त करके वो विहार करता है। उसके शरीर का कोई भी भाग, कोई भी भाग प्रीति की सुख से अव्याप्त नहीं रहता है, यानी अंग प्रत्यंग में उसके प्रीति ही प्रीति होती है। आगे भगवान बुद्ध कहते हैं कि जैसे भिक्षुओं पाताल फोड़ गंभीर उदक दंड, यानी जलकुंड हो, जलकुंभी जिसको जानते ही आप हो, आप जानते हो उसके पूरे जलकुंभी के अंदर जड़ से नीचे लेकर के पूरे पत्तों तक पानी ही पानी भरा हुआ होता है। ऐसे ही का नाम जो है वो जो है एक तरह से आपने देखा होगा, आ, ऐसा लगता है कि इसमें पाताल फोड़ के अंदर न पूरब से पानी आ रहा, न पश्चिम से पानी आ रहा, न उत्तर से आ रहा, न दक्षिण से आ रहा, न ऊपर से आ रहा है। ऐसा लगता है, ऐसा लगता है किसी देव ने भी इसमें कोई भी पानी नहीं भरा होगा, कोई जलधारा नहीं डाली होगी, तो भी उस उदक जल से शीतल जल की जो धार है फूट निकलती है। वो वो जो जलधारा है वो कहाँ से निकलती है? अंदर से ही निकलती है, नीचे से निकलती है। ऐसी जब ध्यान की अवस्था हम हमारी गंभीरता में आती है तो फिर जो है प्रीति सुख से वो तृतीय ध्यान में पहुंचता है। कब? जब प्रीति से विरक्त हो जाता है। जब प्रीति से विरक्त हो जाता है, तृतीय ध्यान को प्राप्त हो विहरता है, तो यहाँ पर काया से उसका प्रीति सुख अलग हो जाता, प्रीति सुख से अलग हो जाता है। कोई भी भाग प्रीति रहित सुख से अव्याप्त नहीं होता। प्रीति के बाद क्या आता है? प्रसब्धि। जैसे कोई भमरा फूलों का जूस चूस चूस के चूस चूस करके उसका पूरा का पूरा शरीर तृप्त हो गया हो, ऐसे प्रीति सुख से वो तृप्त हो जाता है, एकदम शांत हो जाता है। ये जो अवस्था कहलाती है वो प्रसब्धि की कहलाती है। उसका पूरा सुख लेता, पूरा आनंद लेता है। और भगवान बुद्ध कहते हैं कोई भिक्षु जैसे उत्पलनी है, पद्मिनी है, पुंडकर्णी है, ये जो नील कमल का जो समूह होता है, नीले वाले जो कमल होते हैं उनका जो समूह होता है उसको उत्पलनी कहते हैं। और जो लाल समूह होते हैं, लाल कमल होते हैं, उनका जो समूह होता है उसे पद्मिनी कहते हैं। और जो सफेद कमल का जो समूह होता है पुंडकर्णी कहते हैं। और इसलिए आपने शायद सुना होगा, पढ़ा होगा, भंते संघरक्षित ने एक आ, जो पढ़ा था किताब पुंडरीक सूत्र। पुंडरीक किसको कहते हैं? सफेद कमल को। उसकी गहराई में हम नहीं जाना जाएंगे, हमारे पास इतना आ, समय नहीं है। तो वो जो है इस तरह से भिक्षुओं, जैसे कि चाहे वो पुंडरीक हो, चाहे उत्पलनी हो, चाहे क्या ना कमल का समूह पद्मिनी हो, आपने देखा हो नीचे से लेकर के ऊपर तक सारे के सारे पानी में क्या नाम एक तरह से डूबे रहते हैं। ऐसी भिक्षु इस कायागतानुसति की शरीर को, इस काया गति को जो भावित करता है, गहराई से ध्यान करता है, वो इस प्रीति रहित सुख को व्याप्त होता है। कहाँ चल जाता है? वो प्रमाद रहित हो जाता है। और फिर भिक्षु सुख और दुख के प्रत्याग से वो चतुर्थ ध्यान में पहुँच जाता है। चौथा ध्यान कब होता है? न सुखद वेदना, ना ही दुखद वेदना को प्राप्त हो, वो चतुर्थ ध्यान को प्राप्त हो बैठता है। और वो इसी काया को परिशुद्ध यानी कि परिबदात चित्त से व्याप्त कर लेता है। कोई भी भाग, शरीर का कोई भी भाग परिशुद्ध चित्त से अव्याप्त नहीं रहता, उसका पूरा अंग प्रत्यंग परिशुद्ध होता है। और फिर भिक्षु जैसे कोई श्वेत पुरुष, है ना, यानी कि कोई आदमी अपने शरीर को ऊपर से लेकर के नीचे तक सफेद वस्त्र से ढांक ले, तो कोई भी भाग श्वेत वस्त्र से यानी सफेद कपड़े से बगैर ढके हुए नहीं रहता है। इसी प्रकार भिक्षु इसी काया को वो परिशुद्ध कर लेता है। आगे भगवान बुद्ध कहते हैं कि जिसने कायागत स्मृति भावित की है, बहुलीकृत की है, इसकी साधना की है, उसके अंतर्गत हैं सभी विद्या भागी कुशल धर्म। सभी विद्या भागी कुशल धर्म आ जाते हैं। और फिर भिक्षु क्या कहते हैं भगवान बुद्ध, जिसने महासमुद्र को अपने चित्त से व्याप्त कर लिया है, उसके अंतर्गत हैं समुद्र को जाने वाली सभी छोटी मोटी नदियाँ। सभी नदियाँ किधर जाती हैं? जब वो पानी से लबालब भर जाती हैं तो किधर बहती हैं? वो महासमुद्र की तरफ बहती हैं। इसी प्रकार भिक्षु जिसने कायागता सति की है, इसकी भावना की है, गहराई से साधना की है, भिक्षुओं उसमें मार को मौका मिलता है क्या? उसमें मार को आलंबन मिलता है क्या? भिक्षु क्या वह भारी शिलाखंड गीली मिट्टी की ढेर में घुस जाएगा या नहीं घुस जाएगा? तो भगवान बुद्ध से भिक्षु कल कहते हाँ भंते। इसी प्रकार भिक्षु जिसने कायागत स्मृति को भावित नहीं किया है, तो उसके अंदर तो फिर कभी भी राग प्रवेश कर जाएगा। भगवान बुद्ध कहते हैं कि जैसे कोई काठ सूखा हुआ हो, है ना, और पानी से दूर ऐसे सूखे स्थान पर फेंक दिया गया हो, तो क्या उसमें अग्नि प्रकट होने की आशंका बनी रहती है ना, <clears throat> क्योंकि वो सूखा है। तेज प्रादुर्भूत करने की इच्छा से अब कोई भी पुरुष उत्तराणी लेकर के आए तो क्या मानते हो भिक्षुओं, क्या वह पुरुष उस सूखे काठ को, जो काठ का टुकड़ा है, उसको पानी से दूर स्थान पर फेंका गया, जो जैसे उसमें माचिस की तीली लगाएंगे या आग लगाएंगे तो क्या वो जल पाएगा क्या? भगवान बुद्ध से भिक्षुगण कहते हाँ भंते। तो इसी प्रकार से अगर जिसने कायागत स्मृति भावित की है उसका यही हाल होगा। कैसा हाल होगा? जरा सी अगर, जरा सा भी अगर राग का जगह रह गई तो समझ लो खुद ही भस्म हो जाएंगे। आगे भगवान बुद्ध कहते हैं, भिक्षुओं, जिसने इस प्रकार की भावना नहीं की है, कैसी ही भावना नहीं की है, जैसे मान लो कोई मटका है और उसमें पानी नहीं है, तब कोई आदमी पानी को लेकर के आए तो क्या मानते हो भिक्षुओं, क्या पुरुष पानी को डाल सकता है? भिक्षुगण कहने लगे हाँ भंते। इसी प्रकार भिक्षुओं समझ लो, जिसने ना भावना नहीं की है, जिसने भावित की है, उसे मार मौका नहीं पाता, आलंबन नहीं देता। यानी कि जो अपने आप को वहां संयमित नहीं रखेगा, वहां कभी भी उसको आ, मार का मौका मिल जाएगा अंदर जाने का। चित्त के अंदर कभी भी जो चित्त मल है प्रवेश कर सकते हैं। आगे भगवान बुद्ध कहते हैं, जैसे कोई हरा काठ का टुकड़ा हो और वो भी पानी के पास फेंक दिया गया हो, तो क्या उसमें कोई आदमी उसमें आग लगाने की इच्छा से आए और उसमें आग लगाने का प्रयास करे, तो क्या मानते हो भिक्षुओं, उस गीले काठ को क्या वो पुरुष जो कि पानी के पास फेंका गया है उत्तरायणी से रगड़कर आग उत्पन्न कर सकेगा? तो भिक्षु कहने लगे नहीं बनते। तो कहते इसी प्रकार जिसने कायागत स्मृति नहीं भावित की है उसके साथ ऐसा ही हो सकता। जैसे भिक्षु पानी से लबा लब भरा हुआ कोई घड़ा हो और उसके ऊपर भी कौआ आसानी से बैठ करके पानी पी सकता है क्योंकि भरा हुआ है। जल का मटका रखा हुआ हो, तब कोई पुरुष पानी को लेकर के आए तो क्या आप मानते हैं उस घड़े के अंदर पानी जा पाएगा? क्या कोई पानी डाल पाएगा? तो भिक्षुगण कहते नहीं भनते।
तो भगवान बुद्ध कहते हैं इसी प्रकार भिक्षुओं जिसने कायागत स्मृति भावित की है उसे मार को प्रवेश करने का मौका नहीं मिलता है। भिक्षुओं जिसने कायागति स्मृति को भावित किया है वह अभिज्ञा से साक्षात कर करणीय जिस धर्म में अभिज्ञा से साक्षात करने के लिए चित्त को झुकाता है, आयतन होने पर उससे साक्षात्कार कर सकता है। जैसे भिक्षुओं पानी से लबालब भरा हुआ जल का घड़ा ऊपर स्थान पर रखा हो और फिर बलवान पुरुष उस घड़े को जिधर चाहे उधर ले जाता है, ऐसे ही भिक्षुओं जिसने इस काया गति को भावित किया, इसकी गहराई से साधना की है, वो अपने चित्त को कहीं भी ले जा सकता है, उसके चित्त को कोई डिगा नहीं सकता है। तो भगवान बुद्ध आगे कहते हैं इस प्रकार भिक्षु जैसे कोई जो है सड़क में चौराहे पर है ना, कोई जो है घोड़े जुता हुआ कोड़े वगैरह टांग करके है ना, कोई अच्छी नस्ल का घोड़ा हो और उस पर कोई चतुर सारथी हो है ना, रथवान हो, चढ़कर आए, बाएं हाथ में बागडोर ले, दाएं हाथ में जो कोड़ा ले, वो जिधर चाहे उधर ले जा सकता है। ऐसे ही काया गता सती की साधना में निपुण साधक अपने चंचल चित्त को अपने बस में करके किधर भी जिधर चाहे उधर ले जा सकता है। आगे भगवान बुद्ध कहते हैं भिक्षु जिसने कायागत स्मृति को भावित किया है, बहुलीकृत किया है, गहराई से साधना की है, उसको दस लाभ मिलते हैं। कितने लाभ मिलते हैं? दस लाभ मिलते हैं। अब आप कोई कहे कैसे मिलते हैं, तो फिर उसके लिए गहराई की साधना में उतरना पड़ेगा। किसको मिलते हैं? जो काया गति का ध्यान, उसकी साधना गहराई से करता है, आम साधक को नहीं, मेरे जैसे को नहीं, ध्यान रखिएगा। तो कौन से दस लाभ हैं? वह अरति सह होता है, उसको अरति परास्त नहीं कर सकती, यानी कि उदासी परास्त नहीं कर सकती है। उदासी के सामने डटा रहने वाला है। भगवान बुद्ध का उदाहरण ले सकते हैं, है ना, बाबा साहब का उदाहरण ले सकते हैं। दूसरा क्या कहते हैं भगवान बुद्ध?
कि वह भय भैरव सह होता है। पहला क्या है? उदासी के सामने डटा रहने वाला है, वह उत्पन्न अरति को दबा करके बिहरता है। दूसरा भय भैरव उसको, यानी किसी भी प्रकार का भय उसको परास्त नहीं कर सकता है। उसको वह उत्पन्न जो भय है उसको दबा करके बिहरता है, उसको भय को सहने वाला होता है, उसका साक्षात करने वाले वाला, बल्कि भय को ही भगाने वाला होता है। और तीसरा भगवान बुद्ध क्या कहते हैं? शीत, उष्ण, भूख, प्यास, दंश, मस्तक, बात, आतप, सरीसृपों के स्पर्श, उनके डंक, दुरुक्त, दुरागत वचनों को सहन कर सकता है। उत्पन्न दुख, तीव्र वेदनाएं, कटु पुरुष, है ना, अमना प्राण, शारीरिक वेदनाओं को सहर्ष स्वीकार करने वाला होता है। अर्थात चाहे सर्दी हो, गर्मी हो, भूख हो, प्यास हो, चाहे डंक मारने वाले कीड़े हों, मच्छर हों, चाहे भी किसी प्रकार की पीड़ा शरीर में क्यों ना हो रही हो, इसको मैं अच्छी तरीके से समझ सकता हूँ। अभी आपके सामने प्रवचन कर रहा हूँ तो शारीरिक पीड़ा पता ही नहीं चलता है भी शरीर में कि नहीं है। और उसके अलावा क्या कहा उन्होंने, कटु पुरुष को सहने वाला होता है। हमारे सामने कई बार ऐसे पुरुष आ जाते हैं, खाम खाम पता नहीं क्या क्या करता है, हतोत्साह करते हैं, लेकिन उनको भी बड़े प्यार से सहन करने वाला होता है। आगे क्या कहते हैं भगवान बुद्ध, इसी जन्म में सुख विहार उपयोगी चारों जो चैतिक ध्यान है उनको आसानी से बगैर कठिनाई के पूर्ण रूपेण लाभी होता है। अर्थात जो चारों चैतसिक ध्यान है बहुत ही सुखपूर्वक करने वाला होता है। आगे क्या कहते हैं, पांचवा लाभ क्या है, वह है अनेक प्रकार की रिद्धियों को अनुभव करता है, एक होकर के भी वो बहुत होता है। अर्थात जो रिद्धि सिद्धि बताई हैं इसके बारे में मैं नहीं जाना चाहूंगा। आगे वो दिव्य स्रोत वाला होता है, अर्थात वो जो है अपने दिव्य स्रोतों से सुनता है, चाहे वो पास की आवाज हो चाहे वो दूर की हो, वो हमारे जो मासल जो करना स्रोत हैं उनसे नहीं, दिव्य स्रोतों से सुनता है। छोटी से छोटी हल्की से हल्की आवाज को भी सुन सकता है, पास की हो या दूर की हो।
जैसे देखा होगा सर्प है, बहुत दूर से आगंतुक को अपने जो है शारीरिक जो कंपन होता पृथ्वी के अंदर, उससे भी महसूस कर लेता है। आगे क्या कहते हैं भगवान बुद्ध? वह जो है दूसरे प्राणियों के, दूसरे प्राणियों के पुद्गलों के चित्त को अपने चित्त द्वारा जान लेता। आप देख सकते हैं एक बार भगवान बुद्ध जब गृद्धकूट पर्वत पर आ, करना देशना कर रहे थे और वो भी हजारों भिक्षुओं के बीच में बैठे हुए थे और वहां से उन्होंने सारीपुत्र मोदगलन को दूर से देखा, चेहरा भी नहीं पहचान पाया और क्या करे भिक्षुओं, वो देखो हमारे धम्म सेनापति आ रहे हैं, यानी दूसरे चित्त को वो जान लेने वाला होता है, उसके चित्त में क्या चल रहा है, है ना। आगे भगवान बुद्ध कहते हुए अनेक प्रकार के पूर्व निवासों को स्मरण करता है, उसके पूर्व जन्मों की बहुत सारी याददाश्त बनी रहती है। आप भगवान बुद्ध के बारे में देख सकते हैं, बहुत सारे का ना आपको उदाहरण मिलेंगे, पूर्व के जन्म में क्या थे, उस जन्म में क्या थे, उस जन्म में क्या थे। और जो ललित बिस्तर है आप उसमें अच्छी तरीके से उसको पढ़ सकते हैं, अध्ययन कर सकते हैं। आगे भगवान बुद्ध कहते हैं कि वह दिव्य चक्षु वाला होता है। कैसा होता है वो? दिव्य चक्षु वाला होता है, अच्छे बुरे सत्यों की उत्पत्ति को जानने वाला होता है, दूसरे के बारे में बता सकता है पूर्व जन्म में ये क्या था, अगले जन्म में क्या होने वाला है। और फिर आगे भगवान बुद्ध कहते हैं भिक्षुओं, वह आश्रमों के क्षय से अनाश्रव चेतो विमुक्त होता है। आश्रमों का क्षय करके चित्त से वो विमुक्त हो जाता है। भिक्षुओं, जिसने काया गति ध्यान किया है, गहराई से साधना की है, कायानुसति का ध्यान किया है, भिक्षुओं वो इस अवस्था को प्राप्त करता है। वो चित्त से विमुक्त हो जाता है, वो राग से विमुक्त हो जाता है। जब भगवान बुद्ध ने ऐसा कहा तो भिक्षुओं ने हाथ जोड़ करके उनका साधुकार किया, बड़े संतुष्ट हो गए, उनका अभिनंदन किया। तीन बार साधु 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 कहा है। और मैं भी इस का नाम जो है श्रुत को सुन करके मैं भी बहुत खुश हूँ, बहुत आनंदित हूँ। मुझे आपको बताकर बड़ी खुशी हो रही। बहुत शॉर्ट में करने का प्रयास किया, अगर हम इसको डिटेल में लेते तो बहुत लंबा समय लग जाता और वो हमारे पास समय है नहीं। आप सभी ने मुझे ध्यान से सुन लिया और धम्म मित्र माधुरी बौद्ध ने मुझे ये क्या नाम मौका दिया है, दिल्ली केंद्र ने संधि दी है, तो और आप सभी ने मुझे सुन लिया है, तो आप सभी को मैं मन की गहराई में से आप सभी का साधुवाद करता हूँ, आपको प्रणाम करता हूँ। सभी को जय भीम।